अस्सलाम वालेकुम, hindustani reporter में आपका स्वागत है। हम खड़े हैं mumbra फायर ब्रिगेड के पीछे एक मनपा का मैदान है और इसी मैदान को लग करके टैक्स विभाग और hindu स्मशान भूमि के बीच में जो एक christian और hindu dafan bhumi थी, वहां पर आज ख्रिस्ती समाज को उस dafan bhumi में चैपल की सुविधा ठाणे मनपा प्रशासन ने उपलब्ध कराई है। उसके लिए ख्रिस्ती बांधवों की तरफ से, ख्रिस्ती भाइयों की तरफ से एक कार्यक्रम किया गया था और ये सुविधाएं दिलाने वाले लोगों का जो है शुक्रगुजार हुआ गया इस समाज की तरफ से। वहीं दूसरी तरफ hindu समाज की तरफ से जो है विरोध के स्वर उभर रहे थे, जिसके लिए बजरंग दल के कुछ लोगों ने आकर के अपना विरोध भी जताया पुलिस के पास, ठाणे मनपा के पास। इन hindu समाज के लोगों का कहना था कि ये hindu समाज के dafan bhumi की जगह थी। जैसे कि hindu समाज में बच्चे मरते हैं तो उन्हें चिता में अग्नि के हवाले नहीं किया जाता है, उन्हें दफनाया जाता है। तो उनका कहना था कि हमारी dafan bhumi खत्म कर दी गई है और अब आगे हमारे समाज के बच्चे अगर मरते हैं, जिनमें वडार समाज है, लिंगायत समाज है, अन्य कई समाज हैं, अगर ऐसे बच्चे कभी मरते हैं तो उन्हें दफनाने के लिए अब हमारे पास कोई ज़मीन नहीं है। तो प्रशासन ने ये भेदभाव वाला काम किया है। ठाणे मनपा ने जो है ये हमारे हक से हमको यहाँ पर जो है छीन लिया है वो हक हमारा, और ये पूरी तरीके से जो है उन्होंने एक दूसरे समाज को जो है वो दे दिया है। जबकि मनपा प्रशासन के तौर पर एक प्रतिनिधि के तौर पर यहाँ के कार्यकारी अभियंता धनंजय गोस्वामी ने इस पूरे मुद्दे को लेकर के क्या कहा वो आप हमारी इस खबर में सुनिए। और चैपल मिलने के बाद christian समाज के पास्टर्स, फादर्स और उनके प्रमुख जो युवा आज के काम करने वाले जो लोग हैं, उनकी भावनाएं क्या रही वो भी इस खबर में हमारी जुड़ी हुई है। क्या कह रहे हैं वो लोग आज इस उनके खुशी के दिन पर, देखिए हमारी इस खबर में। जीतू जी, बरसों की आप लोगों की ख्रिस्ती समाज की ये एक मांग थी, एक ये मनोकामना थी कि आपको चैपल मिले, आपका जो एक graveyard है वो आपके समाज के हाथों में मिले। तो आज एक काम ये आपका पूरा हुआ है, तो कैसे ये काम पूरा हुआ, किन किन लोगों ने इसमें आपकी मदद की है और कितनी आपको इसके लिए कानूनी लड़ाई भी लड़नी पड़ी है, क्या बताएंगे इसकी पूरी जानकारी आप?
देखिए, ये जो कब्रिस्तान है christian समाज का, इसका अस्तित्व तो बहुत पुराना है, लगभग 40-45 साल से है, लेकिन इसके अंदर सुविधाएं कुछ भी नहीं थी।
जी।
जिसके विषय में हम लोग मेहनत कर रहे थे। यहाँ का christian समाज और हमारे संगठन मिलकर हम लोग काम कर रहे थे। बीच में 15-16 में हमने महानगर पालिका, थाने महानगर पालिका पर मोर्चा भी लिया था। उसके बाद में कुछ फंड्स पास भी हुए और थोड़ा सा उसमें डेवलपमेंट हुआ। लेकिन जो एक कहीं ना कहीं मन में एक बात रह गई थी, वो था कि बॉडी आने के बाद में जो विधि होती है प्रार्थना की, प्रीस्ट जो विधि करता है या बॉडी रखने के लिए जो जगह है, ऐसा कुछ भी नहीं था।
जी,
बारिश के समय तो यहाँ पर घुटनों तक अंदर चिक्कल हो जाती है, कीचड़ होता था।
कीचड़ होता था।
तो उसके लिए मेहनत कर रहे थे। और पिछले दिनों में यहाँ पर हमारे यहाँ के लोकल जितने राजनीतिक लोग हैं, अवार्ड साहब हो गए, उसके बाद में महानगर पालिका के लोग हो गए, पुलिस डिपार्टमेंट हो गए, और आप लोग भी पत्रकार जितने हैं, आप लोगों का भी साथ से ये काम आज पूरा हुआ है। चैपल बनाकर मिला है, जिसकी वजह से आज समाज में बड़ा उत्साह है और खुशी है। सभी लोगों को mumbra ही नहीं, कलवा, दीवा और डायगर तक के लोग यहाँ पर अपना दफन विधि के लिए आते हैं। आज खुशी है कि उनके पास में एक चैपल, यानी कि प्रार्थना का जो स्थान है, करने के लिए, प्रार्थना करने के लिए उन्हें एक स्थान मिला है, जिसमें बड़ा christian समाज में उत्साह है। और उत्साह के साथ में ये एक यहाँ पर एक प्रोग्राम रखा था, जिसमें महानगर पालिका के जो अधिकारी हैं उनका, आमदार जी का और जो लोकल यहाँ के नगर सेवक हैं उनका एक सत्कार समाज की तरफ से रखा गया था। और आज उन्होंने, जो महानगर पालिका है, उन्होंने हमें ये हैंड ओवर दिया है कि यहाँ से आज से आप अपना दफन विधि का जो है वो इस चैपल के थ्रू आप कर सकते हैं।
जीतू जी, मुझे एक बात बताइए, जैसे कि आप जानते होंगे कि महाराष्ट्र म्युनिसिपल एक्ट जो है उसमें कई सेक्शंस ऐसे हैं कि जिसमें दफन विधि के मंजूरी देने के अधिकार सिर्फ मनपा आयुक्त के पास होते हैं। तो क्या इस तरीके की कोई कानूनी प्रक्रिया पूरी करके आयुक्त के दस्तावेज, मतलब दस्तखत से, आयुक्त के हस्ताक्षर से इस तरह के कोई कागजात आप लोगों को दिए गए हैं?
देखिए, ये कब्रिस्तान जो है ये पुराना है, ये कोई नया नहीं बनाया जो हमें वापस से इसके डॉक्यूमेंट्स लेने पड़े।
जी जी,
पुराने समय में हमारे पास में वो सब चीज़ें हैं, जो हमारे पुराने लोग हैं, पूर्वज हैं, उनके पास में वो सारा चीज़ें हैं। ये सिर्फ उसके अंदर एक डेवलपमेंट किया गया है, ये कोई नया नहीं बनाया गया है। सिर्फ एक जगह वहाँ पर बनाई गई है जहाँ पर प्रार्थना कर सकें, बाकी इसमें कुछ नया कुछ भी नहीं है।
प्रार्थना कर सकते।
40 साल पुरानी चीज़ है, उसमें कुछ भी नया नहीं हुआ है।
यानी ये पुराना अलॉटमेंट था जिसमें आप कुछ सुविधाओं की मांग कर रहे थे, वो सुविधाएं आपको आज जो है मनपा ने मुहैया कराई।
जी जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
आप mumbra के बहुत पुराने हैं और वरिष्ठ नागरिक हैं आप यहाँ के, और christian समाज के जो हैं आप यहाँ के एक मुखर नेता के तौर पर जाने जाते हैं। तो आज के इस पूरे कार्यक्रम को लेकर के क्या कहेंगे आप?
कार्यक्रम का कैसे है कि जो हम लोग ने ये कर दिया, 40 साल से ये जो प्रॉब्लम चालू था, मैं 71 में यहाँ आया और उसके बाद तभी कुछ नहीं थे यार, लेकिन हम लोग का जो पहला जो शुरू था, इतने प्रॉब्लम थे हम लोग के पास। तो एक बॉडी मेरे को याद है कि एक बॉडी हुआ थी इधर, तो दो दिन रोड पे पड़ी थी और वही समय मैं इधर आ गया 71 में। उसके बाद सब ये हमारे चेयरमैन ये थे और फिर हम लोग के साथ मिलके मेरे सास ससुर थे गायकवाड़ करके, और उन लोग ने कह करके हम लोग ने तभी से पत्र व्यवहार करे। मिस्टर शेळके थे, दांडके थे, सब थे और उन लोग ने मेहनत करके ये जो आज मुझे इतनी खुशी है कि मेरे ज़माने में नहीं हुआ, लेकिन जो आज से जो पास्टर आके कर दिए उन लोग ने बहुत अच्छे काम किया उन लोग ने।
आमीन।
पास्टर साहब, आप अपनी फीलिंग्स को कैसा रखेंगे आज का ये दिन, आज का ये जो मौका आपके सामने आया है?
सब मेरे बच्चे लोग आग दौड़ कर काम किया है। हाँ, मुझे बिठा के वो लोग बोलते हैं आप बैठो, हम लोग काम करते, ऐसे सब काम किया।
तो काम किया उन्होंने,
बहुत बहुत अच्छा, बहुत अच्छा हो गया। सब मैं गोस्वामी साहब को भी और अवार्ड को भी मैं ये करता हूँ। जीतू राठौड़ बहुत परिश्रम किया और सब पास्टर लोग इधर का आग दौड़े सब। हाँ, इसलिए मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि हमारा एज होते होते हमारे लिए जगह तैयार हो गया ना। अच्छा है। <laughs> अभी हक से जा सकते,
हक से जा सकते हैं, कानूनी अधिकार मिल गया।
जा सकते।
कानूनी कार्ड मिल गए हम।
आज mumbra में ठाणे महानगर पालिका का जो फायर ब्रिगेड है उसके पीछे एक christian dafan bhumi का उद्घाटन करने का प्रोग्राम है। मगर ये पहले dafan bhumi जो थी ये सभी समाजों के लिए थी। hindu समाज के जो अलग अलग पंथ हैं उन तमाम पंथों के लिए ये dafan bhumi थी और इसके अलावा christian dafan bhumi भी यहाँ थी। लेकिन अब यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ christian dafan bhumi का उद्घाटन किया जा रहा है, जिसका विरोध बजरंग दल द्वारा किया जा रहा है। और हमारे साथ जो है बजरंग दल के सुजीत गुप्ता है। क्या बजरंग दल का विरोध है उस मामले में सुजीत गुप्ता क्या कहना चाह रहे हैं, हम बात करते हैं सुजीत गुप्ता से। सुजीत जी, क्या आपका कहना है इस पूरे मुद्दे को लेकर के?
सबसे पहले तो नमस्कार, जय श्री राम सभी को। मुद्दा ऐसा है कि जब से mumbra बसा तब से यहाँ पर जो है hindu दफन भूमि, यहाँ पर दफनाए जाते थे hindu और सभी समाज के लोग, उसमें वडार समाज से लेकर लिंगायत समाज से लेकर बौद्ध समाज से लेकर हर समाज के लोग जो है यहाँ पर दफनाते, वो हर समाज के लिए खुला है। पर गत कुछ दिनों से, कुछ महीनों से यहाँ पर कुछ ऐसा हुआ कि यहाँ पर बंटवारा करके ऐसे christian dafan bhumi mumbra में सबसे पहली बात कहीं भी नहीं है। तो यहाँ पर क्रिश्चियनों को दफनाने के लिए हमने एक हमारे समाज द्वारा एक कोऑपरेट किया गया कि ठीक है आप भी यहाँ पर कर सकते हैं, जैसे सब समाज के लिए खुला है आप भी कर सकते हैं। पहले उनकी आबादी थी नहीं, थाना से भी बॉडी आती थी यहाँ पर अभी विषय ऐसा है कि यहाँ पर ये सब स्ट्रक्चर बनाकर ये नई दीवार खड़ी करके यहाँ आप देख सकते हैं पीछे, तो यहाँ पर अभी ऐसा हो गया है कि यहाँ पर क्रिश्चियनों का जो है एक सिंबल भी आ गया है। अब इसका मतलब ये होता है कि यहाँ पर christian छोड़कर कोई नहीं आ सकता। पर जब ये hindu dafan bhumi थी तभी तो सभी समाज के लोग यहाँ पर दफन करते थे। तो हमारा विरोध ऐसा है कि ये अब इतनी थोड़ी सी जगह बच गई है, अगर कोई एक भगवान न करे कोई अपघात हो जाता है mumbra में, ठीक है, तो जो समाज के लोग हैं वो कहाँ जाएंगे गाड़ने के लिए? अब christian तो विरोध ही करेंगे, भाई हमारे इसमें हम गाड़ने नहीं देंगे, तो हमको यहाँ पे जगह नहीं है। तो इस पर कुछ विचार करे प्रशासन, महानगर पालिका इस पर विचार करे, या तो इसकी जगह और बढ़ाकर दी जाए, या तो फिर इसका विचार कुछ ना कुछ होना चाहिए, ऐसा मेरा मत है।
तो आज का जो कार्यक्रम होने जा रहा है ये christian dafan bhumi उद्घाटन का, तो उस पर क्या रुख रहेगा आप लोगों का, आपके संगठन का?
रुख ऐसा रहेगा कि हमने हमारे वरिष्ठों से बात की है, सीनियर साहब से भी बात हुई है, ACP sir से भी बात हुई है, और हम लोग सीनियर साहब से मिलकर भी आए। सीनियर साहब का ऐसा बोलना है कि ये जो है प्रशासन का, जो महानगर पालिका का इसमें लुकआउट है, तो हम महानगर पालिका को इसको अपने संगठन द्वारा एक पत्र व्यवहार करेंगे कि ये जो है इस पर आप कुछ ना कुछ ऐसा विचार कीजिए जिससे किसी भी समाज में तेज निर्माण ना हो, कोई झगड़ा झंझट। हम इसका विरोध है, पर ऐसा विरोध नहीं कि हम यहाँ पर आके मारपीट करेंगे या ऐसा कुछ करेंगे। हमने ऑफिशियली पुलिस स्टेशन में जाकर इस चीज़ की नोंद जो है की हुई है।
यानी जो भी है आप कानूनी लड़ाई लड़ेंगे।
कानूनी लड़ाई हम लड़ेंगे। मेरा निवेदन है प्रशासन से कि ऐसा है कि अब जो ये आप पीछे जगह देख सकते हैं, यहाँ पर सारी की सारी जो है बॉडी दफनाई हुई है, मुर्दे दफनाए हुए हैं। अब यहाँ पर कोई जगह नहीं बची हुई है। तो आने वाले समय में अगर बॉडी अगर दफनानी हो hindu समाज की और जो अन्य भी विभिन्न समाज यहाँ mumbra में रहते हैं, तो उनके लिए नई जगह कहाँ पर है और वो कब तक होगी, ये हमें कौन बताने वाला है। तो हमारी प्रशासन से निवेदन है कि इसके बारे में हमें सूचित किया जाए। पहले जो है, जो मैंने अभी विषय बताया, तो उसमें प्रशासन ने ऐसा स्टैंड लेना चाहिए कि पहले उन्होंने hindu समाज के लिए जो जगह है वो निर्धारित करे, उसके बाद में ये उद्घाटन हो या ये जगह उन्हें दे दिया जाए।
गोसावी साहब, आज ये अपनी महानगर पालिका का mumbra फायर ब्रिगेड का जो इमारत है उसके पीछे christian समाज के लिए पुराना एक कब्रिस्तान था जो कि काफ़ी दिनों से बंद पड़ी हुई हालत में था, तो आज उसको पुनरुज्जीवित किया गया है और फिर से उस समाज को मनपा प्रशासन की ओर से सौंपने की कार्रवाई की गई, उसका एक कार्यक्रम किया गया। तो क्या पूरी इसकी जानकारी है, किस प्रोसेस के तहत और किस प्रक्रिया के तहत जो इस समाज को ये जगह दी गई है?
पहले इनकी डिमांड थी, पहले ये अपना mumbra में hindu जो स्मशान भूमि है, सर्वे नंबर 29 में 27 गुंठे जगह अपने को मिली है उधर पहले।
हाँ, 29। जी
तो उसमें से जो बर्निंग स्टैंड है वो बर्निंग स्टैंड छोड़ के बाद में हमारा एक ओपन प्लॉट है और उसके बाजू में christian लोग और उसके बाजू में hindu लोग, ऐसे दफन विधि वो 2000 साल से कर रहे हैं।
जी जी जी
बोले तो मेरे को मालूम है 2010 18 साल हो गए।
हाँ
मगर उनकी एक डिमांड थी कि हमको बारिश में प्रार्थना करने के लिए, प्रेयर करने के लिए चैपल नहीं है।
हाँ
तो ये बात मैं आवर साहब को बोला कि उन लोगों की डिमांड है।
हाँ,
तो साहब बोले ठीक है, मैं आपने एक इसका एक फाइल बनाया जिसमें अभी विद्युत दाहिनी
अच्छा, हाँ,
का बिठाने का प्रपोजल अपन महासभा में मंजूर करके लिया।
अच्छा,
कमिश्नर साहब ने अपने को बजट दे दिया। तो उसमें से बहुत बड़ा काम है, इसमें से छोटा पार्ट है, वो फाइल 2 करोड़ 15 लाख के अपने को मंजूर कर दी, जिसमें से कंपाउंड वॉल है, विद्युत दाहिनी अपने को बिठाने के है, और डस्टबिन बोलते हैं ना, डस्टबिन करने के लिए पीछे hindu को लिए भी शेड नहीं है, तो उसके लिए ही है।
जी जी, हाँ, नहीं है जी।
तो आज जो काम होगा ये पार्ट ऑफ चापल जो बांधा है, तो christian लोगों का जो कम्युनिटी है mumbra के, उनका एक डिमांड था कि हमको एक चापल बना के दे दो। तो वो उनके हिसाब से किधर मांगता है वो लोकेशन उनके साथ में अपन करके फाइनल करके उनका काम आज चापल का काम अपना पूरा हो गया।
गोसावी साहब, hindu समाज की तरफ से कुछ नाराज़गी के सुर उमड़ रहे हैं। उनका कहना है कि जो पुरानी हमारी dafan bhumi थी, हमने ही दिल बढ़ा करके christian बांधवों को उसमें जगह भी दी थी, जो हमें मनपा ने दी थी उसी में हमने christian बांधवों को शामिल करके लिया था। लेकिन अब ये जगह ख्रिस्ती बांधवों को दे दी गई, christian समाज को दे दी गई और हमको जो है नील कर दिया गया है। अब हमारे बच्चे वगैरह दफनाने का मामला आएगा तो हमें परेशानी होगी और मनपा ने इस और कोई ध्यान नहीं दिया, जिसके लिए हमारा विरोध है।
ऐसा नहीं है, christian लोग जिधर दफन विधि करते थे वो जगह उनके ताबे में थी, और hindu लोग जिधर दफन विधि करते बीच में से पहले ही 15-20 साल से पायवाट है बीच में, लेफ्ट साइड में hindu लोग करते, राइट साइड में christian लोग करते, पहले से पार्ट बने।
जी, और राइट साइड में christian पहले से ही पार्ट बने हुए थे जी।
कभी कभी बाई चांस दोनों में भी झगड़ा होता था, मालूम नहीं रहता, बोर्ड नहीं लगाया था उधर।
हाँ हाँ,
तो अभी इधर चापल बनाना जिसकी जगह christian लोगों को दी थी वो अभी इनकी भी जगह कम हो गई। christian लोग अपना जो है नाले के साइड में अपने को एक 30 फुट का पट्टा मिल रहा है, वो 30 फुट का पट्टा मिलेगा।
अच्छा,
अभी काम अपना, मैं क्या बोला, पार्ट ऑफ वर्क है ये।
पार्ट ऑफ वर्क है, पूरा वर्क नहीं हुआ है।
कंपाउंड वाला अपने को पीछे, हाँ पीछे लेके भरनी करेगा तो hindu के लोगों के लिए जो लग रहा है ना, वो भी जगह अपने को 4, 5, 6 गुंठा और मिलेगी उनको, और इनको भी 2-3 गुंठा अपने को ज़्यादा मिलेगी।
हाँ, अच्छा, ज़्यादा देंगे
तो उल्टा ज़्यादा अपन जगह जो थी उसमें से चापल कितने में बांधा, 1 गुंठे में बांधा।
एक घंटे में,
अपन जगह कितना अपने को पीछे साइड में 4 गुंठा जगह है, तो जगह बढ़ गई ना।
4 गुंठा बढ़ गई।
हाँ, ऐसे।
mumbra कौसा में बसा हुआ christian समाज, भले ही तादाद बहुत ज़्यादा ना हो, लेकिन पिछले 40-45 वर्षों से इस समाज के बड़े बुजुर्ग जो बताते हैं कि फायर ब्रिगेड के पीछे जिस ज़मीन में उन्हें दफन विधि के लिए जो graveyard दिया गया था उसमें कोई सुविधाएं नहीं थी। उन सुविधाओं की शुरुआत अब वहां हो चुकी है। उनकी मांग के अनुसार एक चैपल उन्हें वहां पर प्रार्थना स्थल जिसे कहते हैं, जब मैयत लाई जाती है, कोफेन लाया जाता है तो प्रीस्ट प्रार्थना करता है, तमाम उस मैयत में उस कोफेन को लेकर के आने वाले परिवार और तमाम संबंधी उसमें शामिल होते हैं और उस प्रे को करते हैं, उसे चैपल कहते हैं। उस चैपल में जो है, उस चैपल की सुविधा यहाँ पर ठाणे मनपा ने अब उन्हें कर दी है। इसके चलते ठाणे मनपा की ओर से जो सुविधा उन्हें दी गई उसके लिए एक कार्यक्रम रखा गया था। उस कार्यक्रम में कैसे क्या रूपरेखा आई सामने, उसकी पूरी जानकारी और वही hindu dafan bhumi खत्म होने को लेकर के विरोध स्वरूप hindu समाज की ओर से बजरंग दल का क्या कहना है, इसकी पूरी जानकारी देने वाली थी आज की ये हमारी खबर। जल्दी हाजिर होंगे हम अपनी अगली खबर के साथ।